हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे ADJECTIVE और इस वीडियो में हम ADJECTIVE का Part 1 कवर करेंगे जो कि सभी बैंकिंग और एसएससी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। इसमें हम कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स को समझेंगे जो कि ADJECTIVE से रिलेटेड हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं सभी बैंकिंग एग्जाम के लिए और एसएससी एग्जाम के लिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, यहाँ पर एक सेंटेंस दिया हुआ है, when I visit the library for reading multiple newspapers I meet many intelligent students and wise people who sometimes give me valuable ideas. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि काफ़ी सारे नाउन दिए हैं, जैसे न्यूज़पेपर एक नाउन दिया है और उसको मॉडिफाई किया है मैंने मल्टीपल वर्ड से। तो मल्टीपल यहाँ पर एक ADJECTIVE हुआ क्योंकि ये नाउन के साथ यूज़ हो रहा है। ठीक है, यहाँ पर स्टूडेंट की विशेषता बताने के लिए मैंने इंटेलिजेंट वर्ड को प्रयोग किया है, तो इंटेलिजेंट जो हुआ वो यहाँ पर ADJECTIVE हुआ। पीपल की विशेषता बताने के लिए यहाँ पर मैंने वाइज का इस्तेमाल किया है और वाइज जो हुआ यहाँ पर ADJECTIVE हुआ। उसी तरीके से वैल्यूएबल यहाँ पर <clears throat> ADJECTIVE हुआ। ठीक है, तो ADJECTIVE ऐसे वर्ड होते हैं जो हम नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताने के लिए, उनको मॉडिफाई करने के लिए हम उनको यूज़ करते हैं। ADJECTIVE को हम दो तरीके से यूज़ कर सकते हैं, एट्रीब्यूटिवली और प्रेडिकेटिवली। एट्रीब्यूटिवली का मतलब है कि जब हम उसको नाउन के साथ यूज़ करते हैं, नाउन की क्वालिटी या नाउन का एट्रीब्यूट बताने के लिए जब हम उसको यूज़ करते हैं तो उसको हम बोलते हैं कि ADJECTIVE यहाँ पर एट्रीब्यूटिवली यूज़ हो रहा है। जैसे ये सेंटेंस देखिए, there are dark clouds in the sky. तो यहाँ पर क्लाउड के साथ ये डार्क वर्ड लगाया है तो ये एट्रीब्यूटिवली यहाँ पर यूज़ हो रहा है। और नीचे वाले सेंटेंस में the clouds in the sky are dark, तो यहाँ पर ये प्रेडिकेटिवली यूज हो रहा है क्योंकि ये वर्ब के बाद यूज हुआ है। अब एक रूल है इसमें, the adjective is correctly used with a verb when some quality of the subject rather than the action of the verb is to be expressed. ठीक है, यदि ADJECTIVE की क्वालिटी आपको बतानी है, सॉरी, यदि आपको नाउन की कोई क्वालिटी आपको बतानी है किसी भी नाउन की, तो उसके लिए आप ADJECTIVE का यूज करिए और वो ADJECTIVE का जो यूज होगा वो करेक्ट होगा। जैसे यहाँ पर हम कुछ सेंटेंसेस देखते हैं, for that ritual flowers were plucked freshly. ठीक है, तो यहाँ पर हम किसकी किसकी विशेषता बता रहे हैं यहाँ पर इस वाले सेंटेंस में हम जो फ्रेश था वो क्या था, वो फ्लावर था। <clears throat> ठीक है, for that ritual flowers were plucked freshly. तो फ्रेशली इसलिए रॉन्ग है, हालांकि ये वर्ब के बाद लगा हुआ है, यहाँ पर प्लग्ड के बाद लगा लगा हुआ है, लेकिन जो प्लकिंग थी वो फ्रेश नहीं थी, फ्लावर्स फ्रेश थे।
तो इसलिए फ्रेशली ना यूज करके मैं यूज करूँगा यहाँ पर fresh. For that ritual flowers were plucked fresh. ठीक है, ये सेंटेंस करेक्ट है, नीचे वाला, ऊपर वाला सेंटेंस इनकरेक्ट है, ये वाला सेंटेंस <clears throat> करेक्ट है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर मैं फ्लावर्स को क्वालिफाई कर रहा हूँ कि फ्लावर्स की फ्रेशनेस बता रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि प्लकिंग जो हो, जो होती है वो फ्रेश नहीं हो सकती, फ्लावर्स फ्रेश हो सकते हैं, तो इसलिए यहाँ पर ऊपर वाला सेंटेंस इनकरेक्ट है और नीचे वाला करेक्ट है। अब ये वाला सेंटेंस देखिए, the old man has been appointed the principal fresh, ठीक है, लेकिन यहाँ पर इस वाले सेंटेंस में फ्रेश गलत है, यहाँ पर फ्रेशली सही है, क्योंकि यहाँ पर हम अपॉइंटमेंट की बात कर रहे हैं कि अपॉइंटमेंट जो है वो फ्रेश है, वो अभी हुआ है, ठीक है, हम ये नहीं बोल सकते कि प्रिंसिपल फ्रेश है या ओल्ड मैन फ्रेश है, ठीक है, अपॉइंटमेंट उसमें जो हुआ है फ्रेश हुआ है, फ्रेश का मतलब है कि रिसेंटली हुआ है, अभी हाल ही में हुआ है, तो इसलिए यहाँ पर फ्रेशली का प्रयोग जो नीचे वाला सेंटेंस है वो सही हुआ है और नीचे वाला सेंटेंस आपका करेक्ट है, ऊपर वाला सेंटेंस इनकरेक्ट है। ये वाले सेंटेंसेस देखिए आप, फ्रेश फ्लावर्स वर प्लग्ड, तो ये सेंटेंस करेक्ट है क्योंकि हम ये एक रूटीन सेंटेंस है जिसमें हम बता रहे हैं कि ताजे फूलों को तोड़ा गया, फ्रेश फ्लावर्स वर प्लग्ड। और ये वाला जो सेंटेंस है फ्लावर्स वर प्लग्ड फ्रेश, ये भी सही है, इसमें हम फ्रेशनेस पर एम्फेसाइज कर रहे हैं और पहला वाला जो सेंटेंस है वो एक रूटीन सेंटेंस है, तो दोनों ही सेंटेंस ये यहाँ पर करेक्ट है। अब हम रूल टू पढ़ते हैं, ड्यू टू और प्रायर टू, ठीक है, ड्यू टू और प्रायर टू को आपको यूज करना है एज ए प्रेडिकेटिव Adjective और इनको हम यूज करते हैं एज एम आर के बाद या वॉज वर के बाद, क्योंकि ये प्रेडिकेटिव Adjective की तरह यूज होते हैं। यदि वर्ब के बाद यूज करना है तो आप बिकॉज ऑफ या बिफोर का यूज करिए। ये सेंटेंस का इसका मतलब है, इस रूल का मतलब है, आ, काफी इंपॉर्टेंट ये रूल है। जैसे wickets fell due to the superb bowling of Anil Kumble, ये इनकरेक्ट क्यों है? क्योंकि वर्ब के बाद यहाँ पर ड्यू टू का यूज कर दिया है, वर्ब के बाद हम बिकॉज ऑफ का यूज करेंगे, ठीक है, और ड्यू टू का हम प्रयोग करेंगे इज एम आर या वॉज वर के बाद, जैसे यहाँ पर ये यूज हुआ है ड्यू टू, ठीक है। तो विकेट्स फेल, फेल के बाद हम ड्यू टू ना लगाते हुए हम लगाएँगे बिकॉज ऑफ, तो ये सेंटेंस करेक्ट है। या हम इसको ऐसे बोल सकते हैं the fall of wickets was due to superb bowling, तो इस तरीके से हम इसको यूज कर सकते हैं। तो ड्यू टू और प्रायर टू का यूज होगा इज एम आर के बाद और वॉज वर के बाद, जबकि बिफोर और बिकॉज ऑफ का यूज होगा वर्ब के बाद। इतना आप याद रख सकते हैं। इसमें कुछ इनकरेक्ट और करेक्ट सेंटेंसेस यहाँ पर दिए हैं, इनको आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। ये करेक्ट है नीचे वाला सेंटेंस, इसमें भी नीचे वाला सेंटेंस करेक्ट है। यहाँ पर हम देखते हैं कि वर्बल और ओरल में क्या डिफरेंस होता है। वर्बल होता है पर्टेनिंग टू वर्ड्स, जैसे वर्बल एबिलिटी का एक सेक्शन आता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, तो वर्बल का जो अपोजिट होगा वो होगा non verbal, verbal and non verbal, शाब्दिक और पिक्चर्स, मतलब शब्दों से संबंधित और पिक्चरों से संबंधित नहीं, शब्दों से संबंधित नहीं, मतलब पिक्चरों से संबंधित। <clears throat> और ओरल का जो अपोजिट होता है वो होता है रिटन, ठीक है। तो ओरल और रिटन दोनों में ही हम वर्ड्स का यूज करते हैं, लेकिन ओरल में हम, हम माउथ का यूज करते हैं, रिटन में हम कॉपी और पेन का इस्तेमाल करते हैं। तो ये इन दोनों में डिफरेंस है। वर्बल का मतलब होता है शब्दों से संबंधित, ठीक है। अब देखिए यहां पर सेंटेंस देखिए, verbal means related to words, verbal ability means ability related to words, ये इसका मतलब है। वर्बेटिम का क्या मतलब है? Verbatim means in exact the same word, ठीक है। वर्बेटिम का मतलब है कि एग्जैक्ट जैसा लिखा हुआ है वैसा ही बोलना या कॉपी करना। For example parrots repeat what you say verbatim, मतलब पैरेट रिपीट करते हैं, जो पैरेट्स होते हैं वो रिपीट करते हैं, जो आप कुछ, आप जो कुछ भी बोलते हैं उसको, अ, वैसा ही एकदम से वो रिपीट करते हैं, ये इसका मतलब है। और ओरल का मतलब होता है माउथ से रिलेटेड, जैसे ओरल ड्रॉप्स, और ओरल का जो अपोजिट है वो है रिटन, ठीक है। इस सेंटेंस से आपको समझ में आ जाएगा। जैसे यहां पर आप देखें, his written statement differs from his verbal one. तो रिटन का जो अपोजिट होगा यहां पर वो आएगा ओरल, ना कि वर्बल। वर्बल का अपोजिट होता है नॉन वर्बल, तो इसलिए नीचे वाला जो सेंटेंस है वो आपका सही है। आगे देखते हैं म्यूचुअल और कॉमन में क्या डिफरेंस है। म्यूचुअल का मतलब होता है जैसे राम और श्याम हैं, दोनों एक दूसरे की म्यूचुअल हेल्प करते हैं, तो इसका मतलब है कि राम श्याम की हेल्प करता है और श्याम जो है वो राम की हेल्प करता है। म्यूचुअल का मतलब होता है in relation to each other, इसमें दो लोग इन्वॉल्व होते हैं म्यूचुअल में। म्यूचुअल कॉपरेशन मतलब ए बी को कॉपरेट करता है और बी ए को कॉपरेट करता है, ठीक है। कॉमन में दो से ज्यादा लोग इन्वॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। तो जैसे यहां पर देखिए, we started teaching on the advice of a mutual friend. Mutual friend नहीं होता, कॉमन फ्रेंड होता है। जैसे राम और श्याम दोनों आपस में फ्रेंड हैं, और राम का भी फ्रेंड है मोहन और श्याम का भी फ्रेंड है मोहन, ठीक है। तो मोहन जो हुआ वो कॉमन फ्रेंड हुआ, जो कि राम का भी फ्रेंड है और श्याम का भी फ्रेंड है। और राम और श्याम के संबंध में जब हम कोई बात करेंगे तो वो होगा म्यूचुअल, उसको हम बोलेंगे म्यूचुअल। म्यूचुअल में दो होते हैं, कॉमन में दो से ज्यादा होते हैं। जैसे we started teaching on the advice of a mutual friend, तो यहां पर म्यूचुअल फ्रेंड ना बोलते हुए हम बोलेंगे कॉमन फ्रेंड, और ये सेंटेंस आपका सही होगा। We started teaching on mutual advice, अब यहां पर म्यूचुअल एडवाइस वर्ड यूज हुआ है, तो ये सेंटेंस इसलिए सही है क्योंकि एक ने दूसरे को एडवाइस दी और दूसरे ने पहले वाले को एडवाइस दी। तो यहां पर लिखा भी हुआ है I, I, I advise you to teach and you advised me to teach, तो उस सेंस में ये सेंटेंस यहां पर आपका सही है। सम और एनी दोनों ही, अ, थोड़ी क्वांटिटी या थोड़ी डिग्री को हैं। सम का प्रयोग करते हैं हम अफर्मेटिव सेंटेंसेस में, एनी का प्रयोग करते हैं हम निगेटिव और क्वेश्चंस में, लेकिन यदि कोई क्वेश्चन ऑफर के फॉर्म में है तो उसमें हम सम का यूज कर सकते हैं, ठीक है। यहां से आपको ये सारे सेंटेंस समझ में आ जाएंगे। जैसे पहला सेंटेंस है इसमें I shall not buy some rice, तो ये नेगेटिव सेंटेंस है, तो नेगेटिव सेंटेंस में हम एनी का प्रयोग करेंगे, सम का नहीं। नीचे वाला सेंटेंस करेक्ट है इसमें।
और I have any books of English की जगह मैं बोलूँगा I have some books of English, क्योंकि ये अफर्मेटिव सेंटेंस है। और यहाँ पर देखिए ये नीचे वाला सेंटेंस है, would you like to have some more rice, ठीक है। तो ये वाला जो सेंटेंस है ये ऑफ, ये हालांकि क्वेश्चन है लेकिन एक ऑफर के फॉर्म में है, तो इसलिए ये सेंटेंस हालांकि क्वेश्चन है लेकिन फिर भी सही है। इसमें हमने सम का प्रयोग किया है क्योंकि ये एक ऑफर के फॉर्म में है। लिटिल और फ्यू में क्या अंतर है? लिटिल का प्रयोग हम करते हैं अनकाउंटेबल नाउन के साथ, क्वांटिटी के साथ। फ्यू का प्रयोग हम करते हैं जिसको हम गिन सकते हैं काउंटेबल नाउन के साथ, ठीक है। तो एक तो ये बेसिक डिफरेंस हुआ लिटिल में और फ्यू में। अब उसके बाद लिटिल, ए लिटिल और द लिटिल में क्या डिफरेंस है, उसी तरीके से फ्यू, ए फ्यू और द फ्यू में क्या डिफरेंस है। लिटिल एक नेगेटिव वर्ड होता है जिसका मतलब होता है हार्डली एनी, मतलब ना के बराबर। ए लिटिल का मतलब होता है सम, मतलब थोड़ा सा, और द लिटिल का मतलब होता है जितना भी है वो पूरा का पूरा। और यही सेम एक्सप्लेनेशन फ्यू के लिए है, लेकिन फ्यू काउंटेबल के साथ यूज होता है जिसको हम गिन सकते हैं, लिटिल होता है अनकाउंटेबल के साथ यूज, ठीक है। तो यदि आप सेंटेंसेज यहाँ पर पढ़ेंगे तो उससे आपको ये समझ में आ जाएगा। जैसे little knowledge is a dangerous thing, ये सेंटेंस इनकरेक्ट क्यों है? क्योंकि लिटिल का मतलब तो होता है ना के बराबर, तो ना के बराबर जो नॉलेज है वो डेंजरस चीज नहीं होती। डेंजरस चीज क्या होती है? जब आपको थोड़ी सी नॉलेज होती है, मतलब थोड़ी सी नॉलेज का सेंस यहाँ पर डालने के लिए आपको बोलना पड़ेगा ए लिटिल नॉलेज, क्योंकि लिटिल का मतलब तो होगा कि उसको नॉलेज है ही नहीं, तो इसलिए ए लिटिल नॉलेज वाला सेंटेंस जो है वो करेक्ट है, आगे लिखा हुआ है करेक्ट। और यहाँ पर देखिए little knowledge of politics that he has has been gained through newspaper, मतलब उसको जितनी भी, अ, नॉलेज है, हालांकि उसको थोड़ी नॉलेज है लेकिन जितनी भी नॉलेज है उसको उसने गेन किया है न्यूज़पेपर्स के थ्रू। तो हम बात कर रहे हैं कि उसको थोड़ी नॉलेज है लेकिन हम पूरी की पूरी नॉलेज को अप्लाई कर रहे हैं यहाँ पर, तो इसलिए द लिटिल का यहाँ पर प्रयोग करना होगा। नीचे वाला सेंटेंस इसमें करेक्ट है। आगे मैंने कुछ और एग्जाम्पल दिए हैं, ये एकदम से क्लियर हो जाएगा आपको ये कॉन्सेप्ट लिटिल का और फ्यू का। I am not very happy about it but I suppose I have little choice. I have little choice मतलब मेरे पास ना के बराबर चॉइस है, हार्डली एनी, तो ये सेंटेंस सही है यहाँ पर। फ्यू सिटीज का मतलब है एक भी सिटी नहीं, ना के बराबर city. Few cities anywhere in Europe can match the cultural richness of Berlin. Berlin जो सिटी है जर्मनी, अ, जर्मनी में, उसकी कल्चरल रिचनेस को मैच करने वाला एक भी सिटी नहीं है, ठीक है। तो इसलिए यहां पर फ्यू का प्रयोग बिल्कुल सही है। और यहां पर देखिए ए लिटिल ब्रेड, ठीक है, तो ए लिटिल ब्रेड यहां पर सही यूज हुआ है। ब्रेड जो है वो अनकाउंटेबल है, पीस ऑफ ब्रेड आपको बोलना पड़ेगा यदि इसको आपको काउंटेबल बनाना है। वैसे ब्रेड अपने आप में अनकाउंटेबल है, इसलिए यहाँ पर लिटिल का प्रयोग जो हुआ है वो सही हुआ है। ये सेंटेंस आपका करेक्ट है। We stayed few days in Florence, हम फ्लोरेंस में कुछ दिन रुके।
ठीक है, तो कुछ दिन को, कुछ दिन एक काउंटेबल है, दिन जो है डेज वो काउंटेबल है, तो आप कुछ दिन रुके तो इसलिए उसको दिखाने के लिए आपको ए फ्यू यहाँ पर बोलना पड़ेगा, क्योंकि फ्यू आप बोलेंगे तो उसका मतलब है कि ना के बराबर दिन आप वहाँ पर रुके। ठीक है, जबकि आप बोल क्या रहे हैं कि वहाँ पर आप रुके, तो इसका मतलब कुछ दिन आपको बोलना पड़ेगा, तो इसलिए फ्यू यहाँ पर गलत है और ए फ्यू यहाँ पर आपको बोलना पड़ेगा जो कि सही है। अब देखिए, all she wanted was a few moments on her own, ये सही ही है क्योंकि वो, वो चाहती थी कि उसको कुछ मूवमेंट्स मिलें जिनको वो अपने बल पर जी सके, तो यहाँ पर ए फ्यू का प्रयोग सही है। She had few moments on her own, मतलब उसके पास अपने आप के लिए कुछ भी समय नहीं था, ये सेंटेंस का मतलब है। और इस सेंटेंस का, यदि इस सेंस में इसको यूज करें तो ये सेंटेंस यहाँ पर सही है। She saves a little money every month, वह थोड़ा सा पैसा हर महीने बचाती है, तो ए लिटिल यहाँ पर सही है। यदि आप यहाँ पर लिटिल कर देंगे तो वो सेंटेंस गलत हो जाएगा, क्योंकि लिटिल का मतलब होता है ना के बराबर। ठीक है, और लिटिल का भी आप प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन वो आपको कॉन्टेक्स्ट देखना होगा कि किस कॉन्टेक्स्ट में आप उसको यूज कर रहे हैं। यदि कॉन्सेप्ट आपका क्लियर है तो आप, आप किसी भी सेंटेंस को एकदम सही तरीके से यूज कर सकते हैं। यहाँ पर भी they had little money to spend, मतलब उनके पास ना के बराबर पैसा था खर्च करने के लिए, तो ये सेंटेंस सही है। यहाँ पर देखिए, have you got any money, yes a little, मतलब थोड़ा सा। Have you got any money, no very little, no के साथ यहाँ पर लिटिल लगाया है, देखिए नो के साथ लिटिल आया है और यहाँ पर यस के साथ ए लिटिल आया है, क्योंकि यस का मतलब है कि थोड़ा सा पैसा मेरे पास है, और जब नहीं है तो इसका मतलब ना के बराबर है, तो वेरी लिटिल लगाया है यहाँ पर नो के साथ, तो ये सही है यहाँ पर। आगे कुछ सेंटेंसेस और देखते हैं हम। कंपाउंड नाउन में जो यूनिट ऑफ मेजरमेंट होती है वो हमेशा हम सिंगुलर में लिखेंगे। जैसे यहाँ पर लिखा है 2 किलोमीटर वॉक या 5 ईयर प्लान या 2 ईयर ओल्ड बॉय, इस तरह की कोई भी कंपाउंड नाउन होती है जिसमें ये हाइफन लगा रहता है, उसमें हम यूनिट ऑफ मेजरमेंट, जैसे यहाँ पर किलोमीटर है, उसको हम हमेशा सिंगुलर में रखेंगे। इसको हमेशा ध्यान रखिए। ईच और एवरी दोनों का ही मतलब प्रत्येक है। ईच छोटे ग्रुप के लिए यूज होता है, एवरी बड़े ग्रुप के लिए यूज होता है। ईच का मतलब है कि हम डेफिनेट संख्या को इंडिकेट कर रहे हैं, छोटे ग्रुप को हम इंडिकेट कर रहे हैं। एवरी का मतलब है कि अनलिमिटेड हम लोगों को वहाँ पर इंडिकेट कर रहे हैं। जैसे यहाँ पर ये एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है, each is used when number in the group is limited and definite. जैसे एक क्लास है जिसमें 10 स्टूडेंट हैं तो उसके लिए हम यूज ईच का प्रयोग करेंगे। ठीक है, यदि आप स्टेडियम में बैठे हुए लोगों के लिए यूज कर रहे हैं तो आप एवरी का प्रयोग करेंगे, क्योंकि वहां पर ग्रुप जो है वो बहुत बड़ा है और इंडेफिनिट है। तो यहाँ पर एक ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है कि each is used for 2 और मोर देन 2। ईच का प्रयोग हम 2 या 2 से अधिक लोगों के लिए करेंगे, लेकिन एवरी का प्रयोग हम 2 से अधिक के लिए ही करेंगे। 2 के लिए एवरी का प्रयोग हम नहीं करेंगे। ठीक है, एवरी जो है वो ईच से ज्यादा स्ट्रॉन्ग वर्ड है। एवरी का मतलब है ये ईच विदाउट एक्सेप्शन।
ठीक है, तो ये ईच और एवरी का कॉन्सेप्ट है। और इस तरह के जो वर्ड हैं ऑलमोस्ट, प्रैक्टिकली और नियरली, इनको हम हमेशा एवरी के साथ लगाते हैं, ईच के साथ नहीं। यहाँ पर ये सेंटेंस देखिए, ऑलमोस्ट एवरी कार, यहाँ पर ऑलमोस्ट ईच कार मैं नहीं बोलूँगा, ठीक है। और ये यहाँ पर दिया हुआ है नीचे प्रैक्टिकली एवरी हाउस, तो यहाँ पर प्रैक्टिकली ईच हाउस मैं नहीं बोलूँगा। तो इस तरीके से इन सेंटेंसेस को आपको यूज़ करना है। Each boy in the class was busy, ये सही है सेंटेंस। ईच बॉय मैंने इसलिए बोला है क्योंकि क्लास में लिमिटेड स्टूडेंट्स हैं। Each of you has to complete the work before eight P M, यहाँ पर भी लिमिटेड संख्या है तो ईच का प्रयोग सही है। Every one in the stadium had an identity card, ये सही है, एवरी का प्रयोग यहाँ पर सही है तो करेक्ट लिखा हुआ है यहाँ पर। काइंड और सॉर्ट, काइंड और सॉर्ट का मतलब होता है उस तरह की कोई चीज, इस तरह का, ठीक है। और काइंड और सॉर्ट जो है वो सिंगुलर नाउन्स हैं। अब जैसे यहाँ पर आप देखिए, these kind of questions is often asked in examination. Incorrect क्यों है? क्योंकि यहाँ पर काइंड जो कि सिंगुलर सब्जेक्ट है उसके साथ दीज का प्रयोग हुआ है, तो यहाँ पर हम काइंड को चेंज नहीं करेंगे, हम जो Adjective इसके साथ लगा हुआ है उसको चेंज करेंगे, क्योंकि सब्जेक्ट जब सही होता है तो हम सब्जेक्ट को चेंज नहीं करते, क्योंकि सब्जेक्ट पहले से ही सही है, उसके साथ जो वर्ड लगा हुआ है, जो Adjective लगा हुआ है, उसको हम सही करेंगे। तो this kind of questions, questions यहाँ पर सही है क्योंकि काइंड का मतलब होता है कैटेगरी, और कैटेगरी में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, उसी तरीके की बहुत सारी चीज़ें। तो this kind of questions, this kind of questions is often asked in the examination, ये सेंटेंस सही है क्योंकि इज यहाँ पर जो लगा हुआ है वो काइंड के साथ लगा हुआ है, ना कि क्वेश्चंस के साथ, तो इसलिए ये सेंटेंस एकदम सही है। इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव्स देखिए आप, इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव्स जैसे ऑप्शंस के साथ इसमें व्हाट का प्रयोग हुआ है, यहाँ पर ऑप्शन के साथ विच का प्रयोग हुआ है, तो चूंकि ये नाउन के साथ ये डब्ल्यू एच वर्ड यूज हुए हैं इस, इसलिए इनको हम बोलेंगे इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव्स। और व्हाट का प्रयोग हम जनरल सेंस में करते हैं, विच का प्रयोग हम स्पेसिफिक सेंस में करते हैं। जैसे यहाँ पर आप देखें, what options are available after graduation, ठीक है, ग्रेजुएशन के बाद कौन-कौन से ऑप्शंस अवेलेबल हैं। और यहाँ पर देखिए which option would you go for, ठीक है, यहाँ पर एक स्पेसिफिक ऑप्शन की हम बात कर रहे हैं तो इसलिए यहाँ पर हमने विच का प्रयोग किया है। और एम्फेसाइजिंग एडजेक्टिव्स कौन से होते हैं, वेरी और ओन, ये होते हैं एम्फेसाइजिंग एडजेक्टिव्स। इनका प्रयोग हम करते हैं शब्दों पर जोर देने के लिए। जैसे यहाँ पर आप देखें, this is evident from your own words, ये चीज़ पूरी तरीके से क्लियर है आपके खुद के शब्दों के द्वारा, खुद के शब्दों से, ठीक है। तो ओन वर्ड का प्रयोग यहाँ पर सही हुआ है। और यहाँ पर दोज डिजाइन से पहले मैंने बोला है दोज वेरी डिजाइंस, ठीक है।
मतलब वे, वे डिज़ाइन ही थी जिन्होंने, अ, एक डिफरेंस क्रिएट किया। तो यहाँ पर वेरी का प्रयोग जो है वो एम्फेसाइजिंग ADJECTIVE के लिए हो रहा है और ये प्रयोग जो हो रहा है ये सही है इसमें सेंटेंस, ठीक है। तो ADJECTIVE के कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट हमने इसमें कवर किए हैं और बाकी के पार्ट आप पार्ट 2 और पार्ट 3 में ADJECTIVE जो भी आएंगे उसमें आप देख पाएंगे, उसमें मैं एक्सरसाइज भी करवाऊंगा और काफ़ी सारे क्वेश्चंस मैं उसमें कवर करवाऊंगा। तो ये था ADJECTIVE का बेसिक कॉन्सेप्ट और ये था Part 1। यहाँ पर आप अपना मुझे फीडबैक दे सकते हैं इस नंबर पर और इस ईमेल आईडी पर, और डेफिनेटली मैं अप्रिशिएट करूँगा। और इंग्लिश एडवांटेज ग्रुप है एक फेसबुक पर, उसको आप, उसको भी आप ज़रूर ज्वाइन करें और उसका फ़ायदा उठाएं। सारे नोटिफिकेशंस मैं वहाँ पर पुट करता हूँ, तो उसके थ्रू भी आप अपने आप को अवेयर रख सकते हैं। So thank you very much for watching this video. Thank you.